तो दोस्तों, जैसा कि कुछ ही समय पहले पीएम मोदी जी ने यूएसए की एक हिस्टोरिक विजिट को किया था और ये विजिट हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा हिस्टोरिक थी, क्योंकि सबसे पहले इसी विजिट के दौरान में एचएएल और साथ में यूएसए की जो जेट इंजन मेकर कंपनी यानी कि जीई है, तो इन दोनों ने मिलकर के एक एमओयू यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यहाँ पर साइन किया, जिसके बाद में यहाँ पर अब जीई के जो F four one four engines हैं इनको सिलेक्ट किया जा चुका है और अब फाइनली इनकी जो असेंबली है वो भारत के अंदर शुरू कर दी जाएगी। तो दोस्तों, यहाँ पर फाइनली इसका जो इम्पैक्ट है वो आप सभी लोगों को हमारे तेजस Mk2 प्रोग्राम के ऊपर भी देखने को मिलेगा, क्योंकि इसके बाद में आप सभी लोग कह सकते हैं कि हमारा ये जो प्रोग्राम है ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट ट्रैक मोड में अब एग्जीक्यूट किया जाएगा। ओवरऑल इसके प्रोटोटाइप का जो निर्माण है उसमें भी आप सभी लोगों को काफ़ी ज़्यादा तेज़ी देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर इसके लिए जो इंजन है वो अब तक का एक सबसे बड़ा रोड़ा बना हुआ था। तो दोस्तों, यहाँ पर एक्चुअल में क्या डेवलपमेंट हुई है इसके बारे में मैं आप सभी लोगों को इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। लेकिन दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी लोग वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में जा करके जय हिंद कमेंट कर दीजिएगा। तो दोस्तों, अक्सर आप सभी लोगों ने काफ़ी सारी रिपोर्ट्स और साथ में वीडियोस में देखा होगा कि भारत की सरकार ने तेजस Mk2 को लेकर के ये कहा है कि जब तक पीएम मोदी जी की विजिट के दौरान में इसके लिए जीई कंपनी के साथ में F four one four engines को लेकर के डील को फाइनल नहीं कर लिया जाता है तो तब तक तेजस Mk2 का जो रोल आउट है वो यहाँ पर पॉसिबल नहीं हो सकता होगा। लेकिन दोस्तों, इससे पहले मैं आप सभी लोगों को बता दूं कि जीई ने पहले से हमारी एचएएल को छः जो G E F four one four engines हैं ये डिलीवर कर दिए हैं। इसके अलावा एडिशनल जो इंजन्स हैं ये भी हमको डिलीवर किए जा चुके हैं, जिनका जो इस्तेमाल है वो हमारे एमका के मार्क वन वेरिएंट के जो प्रोटोटाइप होंगे उनके अंदर किया जाएगा। तो इसके बाद में जैसे कि पहले से हमारे पास में ये इंजन्स मौजूद है, इसके बाद में अब फाइनली हमने यूएसए के साथ में एक एमओयू को भी साइन कर लिया है। तो कुल मिलाकर के हमारी सरकार के द्वारा यहाँ पर ये जो कंडीशन रखी गई थी तेजस Mk2 के प्रोटोटाइप को लेकर के, तो अब ये हट चुकी है। तो इसके कारण आप सभी लोगों को तेजस Mk2 के जो प्रोटोटाइप्स है तो इनमें काफ़ी ज़्यादा तेज़ी देखने को मिलेगी और इसी के चलते हमारी सरकार ने इसके लिए जो छः प्रोटोटाइप है उनके लिए यहाँ पर फाइनली जो अप्रूवल है वो यहाँ पर दे दी है। इसी के साथ में और इसी के साथ में हमारी वायुसेना और साथ में हमारी जो एचएएल है तो इनके द्वारा तेजस Mk2 का जो इंडक्शन पोटेंशियल है तो वो कुछ इस प्रकार देखा जा रहा है कि आने वाले दशक में 230 के आसपास ऐसे जो Tejas Mk2 fighter jet है इनको अपने बेड़े के अंदर हमारी वायुसेना के द्वारा इंडक्ट किया जाएगा, जिसमें शुरुआती तौर पर हम मेड इन इंडिया जीई के F four one four engines को इस्तेमाल करेंगे। इसके बाद में जैसे ही हम फ्रांस की साफरान कंपनी के साथ में मिलकर के 110 किलोन्यूटन के जेट इंजन को तैयार कर लेते हैं तो उनका भी जो इंटीग्रेशन है वो भविष्य के जो Tejas Mk2 fighter jet होंगे इनके अंदर किया जाएगा। तो ऐसे में हमारा ये जो तेजस Mk2 प्रोग्राम है ये 100% इंडिजीनियस प्रोग्राम बन जाएगा। इसी के साथ में यहाँ पर अगर आप हमारे Tejas Mk2 fighter jet की कैपेबिलिटीज़ को देखते हैं तो सबसे पहले ये आप सभी लोगों को ब्रह्मोस एन जी, एन जी आर एम, इसके अलावा जो बी वी आर कैटेगरी की मिसाइल्स है इनसे लेस दिखाई देगा। साथ ही साथ यहाँ पर इसके अंदर फिफ्थ जनरेशन के जो रडार एवियोनिक्स है उनका भी इस्तेमाल आप सभी लोगों को होता हुआ दिखाई देगा। इसके बाद में जिस मीडिया हाउस ने इस रिपोर्ट को पब्लिश किया है कि फाइनली छः प्रोटोटाइप के लिए अप्रूवल को दे दिया गया है, दस हज़ार करोड़ के आसपास के जो फंड्स हैं उनको पहले से हमारी सी सी एस के द्वारा अप्रूवल दे दिया जा चुका है और इसके बाद में दो सौ तीस के आसपास का इंडक्शन यहाँ पर देखा जा रहा है। तो इनके द्वारा ये भी रिपोर्ट किया गया है कि आने वाले पाँच से लेकर के छः सालों के अंदर ये जो छः के छः प्रोटोटाइप है ये बन करके तैयार हो जाएंगे। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर आप सभी लोगों को ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यहाँ पर पाँच से लेकर के छः साल की ये जो टाइमलाइन है तो इसको कुछ लोग मान करके चल सकते हैं कि ये पाँच से लेकर के छः साल के बाद रोल आउट किया जाएगा। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर ये जो इस मीडिया हाउस के द्वारा ये टाइमलाइन कोट की गई है तो कुल मिलाकर के इसमें काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि इन्होंने इसकी जो टेस्टिंग का पीरियड है वो भी इसी टाइमलाइन के अंदर शामिल कर लिया है, क्योंकि हमारी एच ए एल के द्वारा इसके प्रोडक्शन का जो शेड्यूल रखा गया है तो वो दो हज़ार अट्ठाईस के आसपास का रखा गया है और इसी समय में इसका इंडक्शन भी पॉसिबल हो सकता होगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा कम टेस्टिंग के साथ में बिना आई ओ सी और एफ ओ सी के झंझट के इसका प्रोडक्शन शुरू कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ओवरऑल इस पूरी वीडियो के बाद में अब आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।